हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल edumania पर। आज हम आपके लिए लेके आए हैं क्लास सेवन्थ का चैप्टर नंबर फोर, जिसका हमारा टाइटल है heat. क्या है heat? Heat क्या है? Heat is a form of energy. क्या है? Heat is a form of energy. एक एनर्जी की फॉर्म है। अब भाई डिफरेंट टाइप्स की हमारी एनर्जीज होती हैं, जैसे कि पोटेंशियल एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी, उनमें से हमारी एक है heat energy, mechanical energy, electric energy, बहुत सारी एनर्जी होती हैं, उनमें से हमारी heat भी क्या है, एक एनर्जी है। एक आप अगली क्लासों में पढ़ेंगे कि एक हमारा लॉ आता है, law of conservation of energy. क्या आता है? Law of conservation of energy. उसके अकॉर्डिंग क्या है कि energy can neither be created nor be destroyed, but it can be change into one form to another form. इसका मतलब है कि हम एनर्जी को ना तो क्रिएट कर सकते हैं, बना सकते हैं, और ना ही उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, मतलब खत्म कर सकते हैं, लेकिन हम उसको एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैकेनिकल एनर्जी थी हमारे पास, हमने मैकेनिकल एनर्जी को किस में कन्वर्ट कर दिया? इलेक्ट्रिक एनर्जी में। इलेक्ट्रिक एनर्जी को किस में कन्वर्ट कर दिया? लाइट एनर्जी में। और लाइट एनर्जी को फिर किस में कन्वर्ट कर दिया? Heat एनर्जी में। तो हम एनर्जी को डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते, ना ही क्रिएट कर सकते, बस इसको क्या है, चेंज कर सकते हैं एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में। सो, heat भी हमारी क्या है, एक एनर्जी की फॉर्म है। और बेसिकली ये हमें शो करती है कि किसी हमारी बॉडी की कि बॉडी की कितनी heat है उसके अंदर, मतलब कितनी वार्म है वो, कितनी वो गर्म है। ये कौन शो करते हैं हमें? उसकी heat. अब आप daily day to day use में आप काफी ऑब्जेक्ट्स को टच करके देखते होंगे, आप देखते होंगे कि कोई ऑब्जेक्ट तो क्या है बहुत ज्यादा ठंडी है, कोई ऑब्जेक्ट बहुत ज्यादा गर्म है, और कोई ऑब्जेक्ट आपकी नॉर्मल नो रूम टेम्परेचर के ऊपर है। तो बेसिकली वो क्या शो करती हैं, उससे पता चलता है कि हमें किस बॉडी के अंदर कितनी ज्यादा heat है। जिसके जो बहुत ज्यादा गर्म है उसके अंदर मतलब बहुत ज्यादा heat है, जो नॉर्मल रूम टेम्परेचर के है उसके अंदर heat नॉर्मल है, लेकिन जो हमारी cold है मतलब उसके अंदर heat बिल्कुल लो है, या फिर हम बोले उसके अंदर heat एनर्जी है ही नहीं। तो अब हमारा यहाँ पर एक निकल कर आता है टेम्परेचर। क्या निकल कर आता है?
टेम्परेचर। इसको हिंदी में हम बोलते हैं तापमान। क्या बोलते हैं? तापमान। ये हमारा एक, अ, ऐसी यूनिट है जिससे हमें पता लगाते हैं या फिर जिससे हमें पता चलता है कि हमारी बॉडी के अंदर कितनी heat है। तो बेसिकली एक हमारा क्या है, स्केल है जिससे हमें पता कर सकते हैं कि हमारा heat कितनी अन-, है किसी भी बॉडी के अंदर। जब हमारी बॉडी के अंदर heat ज़्यादा होती है, मतलब गर्मी ज़्यादा होती है, तो हमारा टेम्परेचर क्या होता है, इंक्रीज करता है। और जब उसके अंदर heat कम होती है या फिर उसके अंदर heat डिक्रीज होती जाती है तो हमारा टेम्परेचर क्या है, डाउनफॉल शो करता है, मतलब डिक्रीज होना स्टार्ट कर देता है। सो बेसिकली फिर आ-, आता है निकल के कि हम टेम्परेचर को कैसे मापते हैं। उससे पहले आपने क्या है, अ, ऑब्जेक्ट्स को हाथ से टच किया होगा, उससे हमें पता, पता चल जाता है कि कोई ऑब्जेक्ट कितनी ज़्यादा गर्म है और कितनी ज़्यादा ठंडी है। बस इतना पता लग पाता है कि हाँ ये गर्म है, ये ठंडी है, लेकिन हमें उसका एग्जैक्ट टेम्परेचर नहीं पता लग पाता। क्या नहीं लग पाता? टेम्परेचर। और एक और बात, हम क्या है, हमारी बॉडी है वो केवल फील करती है, और ये, अ, काफ़ी रीजंस पर, अ, डिपेंड करता है कि हमें कोई ऑब्जेक्ट कितनी ज़्यादा गर्म लगेगी, कितनी ज़्यादा ठंडी लगेगी। मान लीजिए आप बिल्कुल सर्दियों में हैं, बिल्कुल, अ, बहुत ज़्यादा ठंड हो चुकी है और आपके हाथ भी बिल्कुल, अ, ठंडे हो चुके हैं, और तब आप किसी hot ऑब्जेक्ट को छुओगे तो वह आपको इतनी ज़्यादा, अ, वार्म फील नहीं होगी। लेकिन वही आप अगर, अ, समर में, गर्मियों के टाइम में किसी ऑब्जेक्ट को छुएंगे जो बहुत ज़्यादा गर्म है तो आपको और ज़्यादा, अ, गर्म महसूस होगी। तो ये हमारे कुछ फैक्टर्स के ऊपर भी डिपेंड करता है हमारी बॉडी के कि हमें कितनी, कोई ऑब्जेक्ट कितनी ज़्यादा वार्म फील होगी और कितनी ज़्यादा cold फील होगी। इसके लिए आपकी एक सिंपली एक्टिविटी दी गई है। वो क्या है हमारी एक्टिविटी? आपको, अ, तीन बीकर लेने हैं। क्या लेने हैं? तीन बीकर, या फिर आप कोई भी अपना बर्तन ले सकते हैं। यह हमारा बीकर है ए, ये हमारा बीकर है बी और ये हमारा बीकर है सी। आपने क्या किया, दोनों के अंदर पानी फिल कर दिया। क्या फिल किया? पानी। लेकिन वो जो वाटर था उसका टेम्परेचर अलग-अलग था। क्या था? अलग-अलग आपने फिल करना है। ए में आपने फिल करना है cold सी में आपने फिल करना है hot और बी में आपने फिल करना है दोनों का मिक्स, cold भी प्लस में hot. मतलब जितना आपने ठंडा पानी लिया उतना ही आपने hot इसमें, hot वाटर इसमें आपने डाल दिया, तो इसका जो टेम्परेचर हो जाएगा वो हमारा क्या हो जाएगा, नॉर्मल। क्या हो जाएगा, नॉर्मल, क्योंकि heat और hot और cold एक दूसरे के अपोजिट हैं, ठीक है। तो दोनों हमारा, ए, hot और cold को जब हम एक साथ मिलाएंगे तो दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट करके क्या है, नॉर्मल, ए, टेम्परेचर पे आ जाएंगे हमारा। तो आपने क्या करना है, आपने बहुत ज्यादा भी गर्म नहीं लेना है। आपने क्या करना है, फिर अपने हाथ को, एक हाथ को तो आपने cold में डिप करना है और एक हाथ को आपने अपने जो hot वाटर है उसमें डिप करना है। लगभग दो तीन मिनट तक आप अपने, आ, हाथ उसके अंदर रखें और फिर क्या करना है, आपने उस नॉर्मल वाटर के अंदर अपने फिर दोनों हाथ डिप करने हैं। तो आप क्या फील करोगे, जो, जो आपका, अ, ठंडे पानी में जो हाथ था वो आपका फील करेगा कि वाटर गर्म है, लेकिन जब आप hot में थे, hot से आप इसमें लेके आओगे तो आपका जो हैंड है वो फील करेगा कि ये, ये पानी क्या है, हमारा ठंडा है। तो ये हमारा, अ, कि कोई चीज हमें ठंडी लगेगी या फिर कोई चीज हमें गर्म महसूस होगी, वो हमारा कुछ फैक्टर्स के ऊपर भी डिपेंड करता है। तो फिर हमारा एक और है कि हमारी heat है वो क्या है, हमेशा hot to cold body. Heat क्या है, hot टू cold, मतलब गर्म चीज से ठंडी चीज की तरफ फ्लो करती है हमेशा। किसमें, मान लीजिए आपने कोई, अ, गर्म ऑब्जेक्ट ली और आपने उसको किसी ठंडे ऑब्जेक्ट के साथ टच किया तो हमारी heat का फ्लो होगा hot टू cold की तरफ। सो ये, ये बात पता चल गई कि हमारी, अ, जो heat होती है वो कैसे फ्लो करती है, फ्रॉम hot टू cold. तो वो ये था हमारा कि हमारा टेम्परेचर हम अपनी बॉडी से फील करते हैं वो हमें एक्यूरेट नहीं मिल पाता। तो इसके लिए सिंपली एक हमारा डिवाइस होता है जिसको हम बोलते हैं हमारा thermometer. क्या बोलते हैं, thermometer. Thermometer. अ, कई बार आपको बुखार हुआ होगा तो आप डॉक्टर के पास जाते हैं, तो डॉक्टर सबसे पहले क्या है, आपके बॉडी का टेम्परेचर चेक करता है। वो आपको क्या देता है कि, अ, thermometer देता है जो कांच का बना होता है बेसिकली, और आपको क्या देता है कि अपने आप अपने उसको माउथ में रखें लगभग एक दो मिनट के लिए, और फिर वो आपको वो उसको ऑब्जर्व करके आपको बताता है कि कितना ज़्यादा आपके पास आपको बुखार है या कितना ज़्यादा बुखार नहीं है। तो बेसिकली जो उसने वो डिवाइस यूज किया था वो हमारा क्या था, thermometer. और thermometer भी हमारे टू टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट है हमारा क्लिनिकल thermometer, कौन सा, क्लिनिकल, एंड सेकंड हमारा laboratory. Clinical thermometer and laboratory thermometer हमारा, या फिर आप, अ, घरों में या फिर जो डॉक्टर्स यूज करते हैं वो कौन सा यूज करते हैं, हमारा क्लिनिकल thermometer. तो क्लिनिकल thermometer में हमारा, अ, कैसा होता है, first of all clinical thermometer सभी ने पता होगा कैसा होता है, ग्लास का, कांच का बना होता है। शेप कैसी होती है, अ, पतला सा लंबी शेप का होता है, लेंथ उसकी ज्यादा होती है और उसकी जो चौड़ाई या फिर मोटाई बोले वो कम होती है। अ, यहाँ पर हम ड्रॉ करके देखते हैं रफली, इस, अ, की शेप का हमारा क्या होता है, thermometer. इसमें से एक अंदर से पतली सी लाइन हमारी होती है जिसको हम क्या बोलते हैं, मरकरी। और यहाँ पर हमारे जो स्केल है कि कितना डिग्री सेल्सियस है वो हमारा बेसिकली यहाँ पर लिखा होता है कि, अ, अ, कितना हमारा टेम्परेचर गया है, वो रीडिंग शो करता है यहाँ पर। किसमें शो होता है हमारा बेसिकली सेल्सियस में, डिग्री सेल्सियस में। और हमारा जो क्लिनिकल thermometer होता है वो हमें 35 डिग्री सेल्सियस टू 42 डिग्री सेल्सियस तक की का टेम्परेचर हमें शो करता है। क्यों है इतनी रीडिंग? क्योंकि जो ह्यूमन बॉडी का टेम्परेचर है वो ना तो 35 डिग्री से नीचे जाएगा और ना ही 42 डिग्री से हाई जाएगा। तो इसीलिए जो, अ, क्लिनिकल thermometer में जो रीडिंग, अ, होती है वो 35 डिग्री सेल्सियस से 42 डिग्री सेल्सियस तक का ही हमारे पास टेम्परेचर शो करता है। और यहाँ पर एक और बात निकल के आती है कि हमारी जो ह्यूमन बॉडी है उसका टेम्परेचर कितना होता है। तो हमारी ह्यूमन बॉडी का टेम्परेचर होता है वो होता है हमारा 37 डिग्री सेल्सियस। ये हमारा एवरेज है। क्या है? एवरेज। क्योंकि जरूरी नहीं कि, अ, हर एक इंसान का बॉडी टेम्परेचर 37 डिग्री सेल्सियस ही हो, किसी का 37 से मान लीजिए 36 भी हो सकता है और किसी का 38 भी हो सकता है। तो बेसिकली जो ये एवरेज निकाला जाता है ये बहुत, अ, सारे, अ, जो, अ, ह्यूमन है, इंसान है, उनका बॉडी टेम्परेचर चेक किया जाता है और फिर उसके बाद ऑन एन एवरेज कैलकुलेट किया जाता है और हमारा एवरेज कितना निकल के आया है, ह्यूमन बॉडी का टेम्परेचर एवरेज निकल के आया है 37 डिग्री सेल्सियस। यहाँ से, अ, क्वेश्चन भी बनता हमारा कि ह्यूमन अ, बॉडी का टेम्परेचर कितना होता है, 37 डिग्री सेल्सियस। और अगर आपको फ़ारेनहाइट में पूछें तो कितना होता है, हम, अ, टेम्परेचर को बेसिकली, अ, सेल्सियस में मापते हैं, फ़ारेनहाइट में मापते हैं और केल्विन में मापते हैं। लेकिन हमारा जो, अ, डे टू डे लाइफ में हम सुनते हैं कि डिग्री सेल्सियस ही सुनते हैं, लेकिन हमारा एक फ़ारेनहाइट भी होता है और केल्विन भी हमारा होता है जिसमें हम अपने टेम्परेचर को मापते हैं। बेसिकली केल्विन हम यूज करते हैं जब हम कोई एक्सपेरिमेंट वगैरह करते हैं, लेबोरेटरीज में हम केल्विन लेकर चलते हैं। तो ये था हमारा क्लिनिकल thermometer. कहां से कहां तक रीडिंग शो करता है ये भी क्वेश्चन बनता है हमारा, वो है 35 डिग्री सेल्सियस टू 42 डिग्री सेल्सियस। क्यों शो करता है? क्योंकि हमारी जो ह्यूमन बॉडी है उसका टेम्परेचर ना तो 35 डिग्री सेल्सियस से, अ, कम आएगा और ना ही 42 डिग्री सेल्सियस से हाई जाएगा। तो इसलिए जो क्लिनिकल thermometer है उसको इस तरीके से डिजाइन किया जाता है। अब इसके अंदर क्या चीज होती है जो हमें टेम्परेचर शो करती है, तो इसके अंदर हमारी होती है मर्क्यूरी। क्या होती है? मर्क्यूरी। मर्क्यूरी क्या है? सिंपली हमारा एक मेटल है और ये एक ऐसा मेटल है जो किस स्टेट में पाया जाता है? Liquid, liquid state at room temperature. Room temperature का मतलब कि आप अगर आपको, अ, बेस, अ, ना उसको ठंडा कर रखा ना गर्म, आप वैसे अपने, अ, रूम में भी लेके रखे तब भी वो किस स्टेट में एग्जिस्ट करता है? लिक्विड स्टेट के अंदर। कौन सा? मर्क्यूरी। और मर्क्यूरी क्या हमारा एक मेटल है। तो इसके एक प्रॉपर्टी होती है कि जब हम अपना टेम्परेचर को राइज करते हैं या फिर टेम्परेचर राइज होता है तो मर्क्यूरी क्या करता है? एक्सपेंड।
क्या है, एक्सपेंड करता है, मतलब फैलता है। तो इसकी, इसी प्रॉपर्टी का हमने यूज करते हैं अपना टेम्परेचर शो करने में। यहां पर क्या है, ये एक हमारा बल्ब होता है, क्या होता है, बल्ब। इसके अंदर हमारी मरकरी फिल होती है इसके अंदर, और यहां से एक पतली सी बिल्कुल कैपिलरी होती है। अ, ये वाला, ये वाला जो हमारा, अ, एंड होता है, ये हम जिस किसी भी हमने बॉडी का टेम्परेचर चेक करना होता है उसके कॉन्टेक्ट में हम इसको लेके आते हैं। मान लीजिए हमें अपने बॉडी का टेम्परेचर, अ, चेक करना है तो, अ, हम क्या करते हैं, इसको अपने माउथ में, अ, इस वाले एंड को जो, अ, सिल्वर ये शाइन कलर का होता है, शाइन करता है, चमकीला होता है, उसको अपने, अ, माउथ में रखते हैं। तो यहां पर क्या होती है हमारी मरकरी, और जब मरकरी को फील होगा कि भाई उसके आसपास का जो टेम्परेचर है वो क्या है, hot होने लगा है, तो वो hot या फिर वो, अ, उस heat को डिटेक्ट करेगा। heat मरकरी तक पहुंचेगी और heat होते ही मरकरी क्या है, एक्सपेंड करेगी और वो मरकरी हमारा इस कैपिलरी के अंदर राइज करना स्टार्ट कर देगी। और जितना हमारा टेम्परेचर होगा उतनी ही हाइट तक मरकरी का लेवल राइज करेगा। और फिर हम यहाँ से रीड कर सकते हैं कि वही हमारा इतना डिग्री हमारा क्या है, टेम्परेचर है। तो ये हमारा, अ, पूरा फंक्शन होता है किस तरीके से हमारा thermometer काम करता है। फिर उसके बाद जब हमने ये तो हो गया कि हमारा जो क्लिनिकल thermometer है वो 35 डिग्री सेल्सियस से 42 डिग्री सेल्सियस तक ही, अ, मेजर कर पाता है या फिर शो कर पाता है। तो जब हमें और भी ज्यादा टेम्परेचर मापना हो तब हम किस टेम्परेचर का यूज करते हैं, तब हम यूज करते हैं हमारा लेबोरेटरी thermometer. किसका? लेबोरेटरी, लेबोरेटरी thermometer. अब लेबोरेटरी thermometer की क्या, क्या खास बात होती है, ये क्या है, ज्यादा, अ, टेम्परेचर डिफरेंस को शो कर पाता है। इसकी, अ, जो ऑन एवरेज हमारा जो लेबोरेटरी thermometer है उसकी हमारी एवरेज, अ, जो हमारी वैल्यू शो कर सकता है वो है माइनस टेन डिग्री सेल्सियस से लेकर 110 डिग्री सेल्सियस तक हमारा टेम्परेचर को शो कर सकता है। कौन? हमारा लेबोरेटरी thermometer. तो माइनस टेन डिग्री बहुत ज्यादा, अ, बहुत कम टेम्परेचर होता है, क्योंकि आप मान के चले कि 0 डिग्री सेल्सियस पर हमारा वाटर है वो क्या होता है, फ्रीज हो जाता है।
और 100 डिग्री सेल्सियस पर हमारा जो वाटर है वो क्या करने लगता है, बॉयल, मतलब उबलने लगता है। तो इतना ज़्यादा, अ, टेम्परेचर डिफरेंस को ये शो कर सकता है, माइनस टेन डिग्री सेल्सियस से लेकर हमारा वन हंड्रेड टेन डिग्री सेल्सियस तक। तो लेबोरेटरी thermometer का यूज हमारा लेबोरेटरीज के अंदर होता है, क्योंकि हमें क्या है, एक्सपेरिमेंट वगैरह करने होते हैं और हमें अपने जो, अ, लिक्विड्स हैं या फिर जो हमारी रिएक्शंस चल रही हैं उनका जो टेम्परेचर है उसकी रीडिंग लेनी होती है कि इतने टेम्परेचर पे जाके हमारा ये प्रोडक्ट बनेगा, इतने टेम्परेचर पे ये प्रोडक्ट बनेगा, या फिर इतने टेम्परेचर तक जब हम इसको heat देंगे तो हमारी रिएक्शन स्टार्ट होगी। तो इतने ज़्यादा, अ, टेम्परेचर डिफरेंस को डिटेक्ट करने के लिए हम यूज़ करते हैं हमारे लेबोरेटरी thermometer का। और ये भी हमारा जो हमारा क्लिनिकल thermometer था उसी के तरह होता है, बस इसमें डिफरेंस क्या होता है, इसकी लेंथ क्या है, इसकी length as compare to, uh, clinical thermometer ज्यादा होती है। सेम प्रोसीजर है, इसके अंदर भी हमारी क्या होती है, मर्क्यूरी होती है, और वही heat, अ, महसूस होते ही मर्क्यूरी क्या है, एक्सपेंड होने लगती है और राइज करने लगती है, और जहां तक राइज करते हैं फिर हम अपनी रीडिंग को नोट कर लेते हैं कि हमारा कितना ज्यादा उसके अंदर टेम्परेचर है किसी भी बॉडी के अंदर। तो इनकी एक हमारा, अ, कुछ डिसएडवांटेज भी हैं, क्योंकि ये इनके अंदर क्या होता है, बेसिक पहले तो ये कांच के बने होते हैं, अगर गिर गए तो गिरते ही टूट जाएंगे। और सेकंड, इनके अंदर हमारी मर्क्यूरी फील होती है, और मर्क्यूरी एक टॉक्सिक क्या है, टॉक्सिक सब्सटेंस होते हैं, मतलब जहरीला। क्या होता है, जहरीले होती है। अगर मान लिया आपने किसी बच्चे के, अ, माउथ में डाल दिया उसका, अ, फीवर चेक करने के लिए, और बच्चे को पता नहीं है, अगर उसने हल्का सा भी अपने दांतों से उसको दबा दिया तो क्या होगा, वो तुरंत ब्रेक, ब्रेक कर जाएगा, टूट जाएगा, और उसके माउथ में कांच, अ, जो, अ, हमारा ग्लास है उससे उसको इंजरी भी हो सकती है, और हमारा जो मरकरी है वो टॉक्सिक मतलब जहरीला होता है, तो उसकी हेल्थ को नुकसान पहुंचा सकता है। तो ये इसकी क्या है, डिसएडवांटेज है। तो अब इसका एक अल्टरनेट निकल के आया हमारा डिजिटल thermometer. क्या है, डिजिटल thermometer. ये हमारा, अ, सेफ होता है इनके कंपैरिजन में, क्योंकि इसके अंदर हमारा कोई भी मरकरी यूज नहीं होता, ना ये कांच से बना होता है, ये बेसिकली प्लास्टिक से या फिर मेटल से बना होता है। और ये हमें, और इसका एक और खास बात है, इससे, अ, हमें जो रीडिंग मिलती है वो हमें डिजिटली लिखी हुई आती है इसके अंदर कि आपका इतना ज़्यादा टेम्परेचर है, या फिर किसी ऑब्जेक्ट का जिसका हम टेम्परेचर मेजर कर रहे थे तो उसका इतना ज़्यादा टेम्परेचर है। तो इसको कोई भी यूज़ कर सकता है, लेकिन जो क्लिनिकल thermometer होते हैं इनको कुछ लोगों को ही रीड करना आता है कि हमारा टेम्परेचर कितना ज़्यादा है, किस तरीके से उसके अंदर टेम्परेचर को मेजर करते हैं। तो ये थी हमारी, अ, टॉपिक thermometer में heat क्या होती है, किस तरीके से इसको मेजर किया जाता है, हमारा क्लिनिकल thermometer, लेबोरेटरी thermometer. तो नेक्स्ट, अ, वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं ट्रांसफर ऑफ heat की heat कैसे एक बॉडी से दूसरी बॉडी के अंदर ट्रांसफर कैसे होती है। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स तक शेयर जरूर करना, और आपका अपना चैनल है edumania, इसको जरूर जरूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक have a good day and good bye.